हेलो दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है हमारे और एक नए वीडियो पर। तो दोस्तों, काफ़ी दिनों से मैं सिर्फ baby parrot से रिलेटेड ही वीडियो बना रहा था, क्योंकि इस सीज़न बहुत से लोग baby parrot लिए थे, तो उनको सही इन्फॉर्मेशन मिल सके इसलिए हमारे चैनल पर सिर्फ baby parrot से रिलेटेड ही वीडियो आ रहा था। बट अभी जितने भी लोग baby parrot लिए थे तो उनका age around four months five months हो रहा होगा, और इस एज में आने के बाद baby parrot proper self feed पर आ जाते हैं। तो जब आपका baby parrot proper self feed पर आ जाता है तो उसको क्या खिलाना है, इसके लिए मैंने एक हेल्दी डाइट लिस्ट बनाया है जो कि मैं आप सबको आज के इस वीडियो में बताऊंगा। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लें ताकि सारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अगर आपके Parrot का एज चार से पाँच महीने का हो रहा है तो उनके लिए एक हेल्दी डाइट प्लान कैसे करना है, मतलब हम अपने सेल्फ फीड Parrot को पूरे दिन में क्या-क्या खिलाना है, और आप इस डाइट प्लान को अपने एडल्ट Parrot पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो सबसे पहले आता है मॉर्निंग। मॉर्निंग के छः बजे अपने Parrot को देना है दो हरी मिर्च। तो चलिए जान लेते हैं कि Parrot को ग्रीन चिल्ली देने के क्या-क्या फ़ायदे हैं। ग्रीन चिल्ली में हमें विटामिन ए मिलता है जो कि Parrot के ग्रोथ में हेल्प करता है और उनके बॉडी टिश्यूज़ को भी रिपेयर करता है। ग्रीन चिली Parrot के फेदर क्वालिटी को इम्प्रूव करता है। ग्रीन चिली Parrot के आई साइट एंड हियरिंग के लिए भी फ़ायदेमंद रहता है। इसके बाद मॉर्निंग में ही सात से आठ बजे के बीच अपने Parrot को देना है स्प्राउट्स। स्प्राउट्स बनाने के लिए आपको लेना है काला चना, गेहूं, मूंग की दाल। ये तीन बेसिक इंग्रेडिएंट्स आपको ले आना है। इन तीनों को रात में पानी में डाल देना है। उसके अगले दिन मॉर्निंग में स्प्राउट्स को अच्छे से धोकर अपने Parrot को दे दें। चलिए हम जान लेते हैं कि Parrot को स्प्राउट्स देने के क्या-क्या फ़ायदे हैं। स्प्राउट्स आपके Parrot को सुपर चार्ज नॉरिशमेंट सप्लाई करता है जो कि किसी भी सीड या पिलेट्स में अवेलेबल नहीं होता है, इसलिए अपने Parrot को रेगुलर स्प्राउट्स ज़रूर दीजिए। इसके बाद आता है Parrot का लंच टाइम, मतलब हम अपने Parrot को ग्यारह से बारह बजे के बीच क्या दे सकते हैं। यहाँ पर आप अपने Parrot को दे सकते हैं mix vegetable and fruits. Parrot का most favourite vegetable and fruits क्या-क्या है, इस पर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है। वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
वीडियो को देखने के बाद आप उसी के अकॉर्डिंग अपने Parrot को वेजिटेबल और फ्रूट्स दे सकते हैं। इसके बाद आता है हम अपने Parrot को शाम के पाँच से छः बजे के बीच क्या दें। शाम के टाइम आप अपने Parrot को दे सकते हैं मिक्स सीड। मिक्स सीड आपको ऑनलाइन या किसी नियरेस्ट पेट शॉप पर ईजिली मिल जाएगा। बट अभी कॉर्न का सीज़न चल रहा है तो मिक्स सीड की जगह आप अपने Parrot को कॉर्न भी दे सकते हैं। कॉर्न की जगह आप कभी रोटी दे सकते हैं तो कभी चावल दे सकते हैं। तो दोस्तों, इस डाइट प्लान को आप अपने यंग या एडल्ट दोनों Parrot पर फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आज की वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। आशा करता हूं कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.